हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी five tips for instantly glow up more attractive glowing skin, simple and budget friendly. Tip number one, ice cube for glowing skin. इसको बनाने के लिए चाहिए कैरेट। इसको कद्दूकस मैंने अच्छे से कर लिया है, इसका जूस अच्छे से एकदम निकाल लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा एलोवेरा जेल देंगे, हाफ टी स्पून देने से चलेगा। उसके बाद रोज़ पेटल, ये रोज़ पेटल मेरा बर्थडे का एक साल पहले का है, बुके मिले था तो मैंने सारे बुके से <laughs> रोज़ पेटल को तोड़ के अच्छे से इसको ड्राई करके मैंने इंस्टॉल कर लिया और मेरा बहुत ही काम आता है। आप लोगों को भी ऐसा मिलता है तो आप लोग भी इसको यूज़ कर सकते हो अपनी Skin Care में। सो, तीनों चीज़ को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको आइसिंग के लिए रख देंगे। नाइट में करोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा ताकि आप डे में या फिर दिन में या फिर सुबह कभी भी आप यूज़ कर सको। और रेडी हो गया हमारा ग्लोइंग आइस क्यूब। ये छोटा सा आइस क्यूब आपकी स्किन के लिए इतना ज़्यादा बेनिफिट है क्योंकि इसमें बीटा कैरोटीन है, विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट भर भर के है, जिससे आपका डार्क स्पॉट को रिमूव करता है, आपका ब्लेमिश को भी रिड्यूस करता है, आपकी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ एंड ग्लोइंग भी बनाता है, अनइवन स्किन टोन को इवन करता है। सन टैन अगर हो गया है, स्किन जल गया है, बहुत ज़्यादा आपका स्किन इरिटेट होता है, आपको बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है, उसके एक बार लगा के जस्ट देखो, उसका रिजल्ट आपको खुद दिख जाएगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, स्किन को बहुत ज़्यादा हेल्दी रखता है, ग्लोइंग रखता है। जैसे कि मेरा स्किन देख सकते हो, सुबह सुबह उठ के ही मैंने इसको लगाया था और मेरा स्किन कितना ज़्यादा फ्रेश लग रहा है, ग्लोइंग लग रहा है। तो मेरी बहनों इसको यूज़ करो, उसके बाद कमेंट करके बताना, बहुत ही इफेक्टिव है। सो ज़रूर करना try. Tip number two, healthy hair के लिए हमेशा वुडन कोम यूज़ किया करें, उससे आपका हेयर बहुत ज़्यादा हेल्दी रहता है। एंड आपका बालों को मैनेजेबल रखने के लिए आप कोई सा भी वैक्स या फिर क्रीम ना यूज़ करें। बेबी हेयर को छुपाने के लिए एलोवेरा जेल थोड़ा सा अमाउंट में ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। उसके बाद कोई सा भी सीरम लेके अच्छे से दोनों को मिक्स करने के बाद फुल लेंथ पे अच्छे से लगा लेना है। इससे आपका हेयर बहुत ज़्यादा स्मूथ रहता है, मैनेजेबल रहता है, शाइनी रहता है एंड डैमेज भी नहीं होता है आपका हेयर। तो आपको कोई सा भी वैक्स क्रीम ये सब आपका हेयर में नहीं लगाना है। सो ये हैक ट्राई कर सकते हो, फुल डे आपका हेयर बहुत ही शाइनी और सिल्की रहेगी। नेक्स्ट है स्किन एक्सफोलिएटिंग, जो कि स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है हमारे ब्यूटी रूटीन में। जब तक डेड सेल रिमूव नहीं होगा कोई भी Face Pack सीरम पेनिट्रेट नहीं होता है, उतना अच्छे से वर्क नहीं करता है। सो, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी थोड़ा सा आलमंड और थोड़ा सा ओट्स। आलमंड को दो चार ही लेना है, अच्छे से भिगो लेना है, उसके बाद क्रश कर लेना है, थोड़ा सा पानी देके तीनों चीज़ को अच्छे से एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। और यहाँ पे मेरा बिल्ला लोग आ गया है क्योंकि इन लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, इन लोगों को लगा इन लोगों को ब्रेकफास्ट आ गया है।
सो एनीवेज अच्छे से अपने फेस में इसको लगा लेना है। दस मिनट बाद अच्छे से हल्का हाथ से रिमूव करना है। डेड सेल रिमूव हो जाता है, पोर्स को अनब्लॉक कर देता है, स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाता है, स्किन को ब्राइट करता है एंड बहुत अच्छा ये वर्क करता है। तो एक बार ज़रूर इसको ट्राई करना। अपने स्किन को हर केमिकल स्क्रबर से दूर रखना और जितना हो सके नेचुरल रेमेडीज़ को यूज़ करना। Next tip, brightening pink face mask. इसको रेडी करने के लिए चाहिए बीट। अच्छे से इसको क्लीन करके कद्दूकस करके इसका जूस निकाल लेना है। बहुत ही इफेक्टिव फेस मास्क है ये। उसके बाद बेसन, थोड़ा सा दही एंड बीटरूट जूस, तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। दिखने में जितना खूबसूरत और पिंकी और ग्लोई लग रहा है, स्किन को उतना ज़्यादा ये इफेक्ट करता है, रोजी सा ग्लो देता है। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती हूँ इसको जब भी मैं अप्लाई करती हूँ। स्किन में आपको एक रोजी पिंक ग्लो दिखने मिलता है, डार्क स्पॉट को फेड करता है, अनइवन को जो टोन रहता है उसको इवन करता है, पिगमेंटेशन को रिमूव करता है, सन टैन अगर हो जाता है उसको भी बहुत अच्छे से इजीली ये रिमूव करता है। दस से पंद्रह मिनट रख के इसको आप रिमूव कर सकते हो एंड उसके बाद जो आपको इसका रिजल्ट दिखने मिलेगा, फेशियल जैसा ग्लो आपको स्किन में दिखने मिलेगा। या हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ करो। हाईली रिकमेंड कर रही है आपकी बहन, तो इसको यूज़ करो, कमेंट करके बताना। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव Face Pack है ये। नेक्स्ट tips है रिंकल फ्री फैब्रिक, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ओवरऑल पर्सनालिटी और अट्रैक्टिव दिखने के लिए, जो कि हम लोग ज़्यादा इंपॉर्टेंस ही नहीं देते हैं। तो हमेशा कोई भी ड्रेस आप पहन रहे हो, स्कूल जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो, ऑफिस जा रहे हो, हमेशा अपना आउटफिट को आयरन करके पहनना ताकि बहुत ज़्यादा क्लीन लुक लगे, अट्रैक्टिव दिखो और बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेबल भी लगे। नेक्स्ट tips है नो मेकअप मेकअप लुक। हमेशा कोशिश करें कि अपने मेकअप को क्लीन रखें, मिनिमम प्रोडक्ट आप यूज़ करें। एंड सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है मेकअप में जो मुझे लगता है वो है हमारे आईब्रो। आईब्रो को हमेशा फील करके रखें। यहाँ पे मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। आप लोग चाहो तो आप लोग आई शेडो पैलेट में भी जो ब्राउन कलर का शेड होता है उससे भी आप फील कर सकते हो, पर प्लीज़ कोई ब्लैक यूज़ मत करना। मैंने बहुत को गर्ल्स को देखा है मेट्रो में कि ब्लैक जो काजल होता है या फिर आई शेडो होता है उसी से भी फील किया होता है, तो बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल लगता है एंड बिल्कुल भी प्रेजेंटेबल अट्रैक्टिव लुक नहीं लगता है। तो ये सारे छोटे छोटे चीज़ को भी ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो आईब्रो को अच्छे से फिल करने के बाद देखोगे आपका फीचर्स कितना ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं फाउंडेशन को स्किप करती हूँ अगर मेरा हेवी कोई फंक्शन ना हो तो मैं थोड़ा सा ही कंसीलर ही लगाती हूँ। जहाँ जहाँ मेरा स्किन टोन में लगता है कि मुझे डार्क स्पॉट है या फिर मेरा पिगमेंटेशन है वहाँ पे मैं लगा लेती हूँ। उसके बाद अच्छे से ब्रश से उसको ब्लेंड कर लेती हूँ।
फाउंडेशन लगाने से स्किन केकी हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा लगता है कि आपने मेकअप किया हुआ है। जब आप फर्स्ट टाइम किसी से मिलते हो, आपसे कोई फर्स्ट टाइम मिलता है तो उसका भी पूरा ध्यान आपके फेस में ही होता है। तो कोशिश कीजिए कि मिनिमम प्रोडक्ट यूज़ करो, ज़्यादा तो कुछ करना होता नहीं। मिनिमम प्रोडक्ट यूज़ करने से आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग सकते हो, बहुत ज़्यादा खूबसूरत एक पर्सनालिटी निखार के आता है, आपका फीचर्स को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करता है। थोड़ा सा मेकअप यूज़ करोगे तो आपका फीचर्स बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ज़्यादा मेकअप यूज़ करने से लगता है कि हाँ आपने मेकअप करके आया है, तो वो चीज़ हमें नहीं चाहिए। नो मेकअप मेकअप लुक हमेशा रखना है, इससे आप बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव खूबसूरत लगते हो और प्रेजेंटेबल दिखते हो। सो, ये सारे छोटे छोटे tips आपको फॉलो करना है। सो, कंसीलर को मैंने अच्छे से लगा लिया है, उससे क्या होगा, मेरा जो स्किन टोन है वो इवन हो जाएगा एंड बहुत ही अच्छे से एक लुक, फ्लॉलेस लुक आ जाएगा। Skin Care अच्छे से करोगे तो कभी भी आपको ज़्यादा मेकअप की नीड नहीं होगी, मैं हमेशा बोलती हूँ और अभी भी बोलूँगी। सो एनीवेज गाइस, मैंने अपने स्किन टोन के हिसाब से कंसीलर ले लिया है और अच्छे से उसको ब्लेंड भी कर दिया है। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे पाउडर यूज़ करूँगी क्योंकि मेरा स्किन ऑयली है तो मुझे ज़रूरी पड़ता है, पर एकदम थोड़ा सा जस्ट हल्का सा ही लूँगी। यहाँ पे मैं मैक का स्टूडियो यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही मिनिमम लगता है। थोड़ा सा लेने के बाद ये थोड़ा सा सेटल भी कर देता है मेकअप को। तो आप लोग अपने हिसाब से कोई सा भी यूज़ कर सकते हो या फिर स्किप करना चाहो तो वो भी आप कर सकते हो। इसके बाद मेरा मेकअप डन हो गया है। इसके बाद मैं अपने गालों में लाली लगाऊंगी, उसके लिए मैं लिप एंड चीक टिन में यूज़ करूँगी। ये बीट रूट का है एंड ये बहुत अच्छा भी है, मैं कम से कम सिक्स सेवन मंथ से लगा रही हूँ और ये अच्छा भी है, मेरे पिंपल भी कुछ आया नहीं है, सो ये अच्छा है। एंड यहाँ पे मैं लिप पे लगा रही हूँ, मैं लिपस्टिक नहीं लगाती हूँ क्योंकि लिपस्टिक में बहुत ज़्यादा नेचुरल लुक मुझे पर्सनली नहीं लगता है, इसलिए डे टाइम तो मैं स्किप ही करती हूँ। एंड अपने गालों को मैंने लाल लाल लाली लगा <laughs> लिया क्योंकि इससे मेरा स्किन मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ग्लोई लगता है, बहुत ज़्यादा ब्राइट लगता है एंड बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है। किसको अच्छा नहीं लगता है pinky pinky cheeks. So yes guys, ये हो गया है मेरा पूरा मेकअप। एंड अब मैं काजल स्किप कर रही हूँ क्योंकि मैंने अपने लाइफ में कभी काजल लगाया नहीं, क्योंकि मेरा आइज़ बहुत ज़्यादा वाटरी है। यहाँ पे मैं कोई आई शैडो भी नहीं लगा रही हूँ, ये सारी चीज़ नहीं चाहिए आपको नो मेकअप मेकअप लुक में। थोड़ा सा मस्करा लगाने से आपके आंखें बड़े दिखते हैं, बहुत ज़्यादा फ्रेश एंड क्लीन लुक लगता है। सो येस गाइज, हो गया मेरा मेकअप। एंड छोटा छोटा मैंने इयररिंग्स डाला है अपने कानों में और मेरे गले में जो चेन ऑलवेज रहता है वही, एंड मेरा हाथ में जो ब्रेसलेट और कड़ा रहता है मैंने वही पहना है। अपने हेयर को मैंने थोड़ा सा एक्सेसरी लगा लिया है ताकि थोड़ा सा और अच्छा दिखूँ मैं। सो, आप लोगों को ये मेरा लुक कैसा लगा कमेंट करके बताना। ही छोटा छोटा चीज़ लेके भी आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत अट्रैक्टिव दिख सकते हो विदाउट any heavy makeup. So आप लोगों को जो जैसा अच्छा लगे वैसा ही आप लोग ड्रेसअप करें, वेस्टर्न पहने, इंडियन पहने। अपने लुक को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए हमेशा एक्सेसरीज ऐड करें अपने लुक में, जैसे कि हेयर में हो गया, हैंड में हो गया, कान में हो गया, तो इससे बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हो। स्मेल के लिए अच्छा परफ्यूम यूज़ करें। ये छोटा छोटा चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और खूबसूरत बनाती है। नेक्स्ट tips है body care, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और हम लोग कभी-कभी स्किप भी कर देते हैं। सो, हमेशा अपने बॉडी को नरिश करना चाहिए, हाइड्रेट रखना चाहिए। तो बॉडी लोशन यूज़ कर सकते हो। डे टाइम में SPF body lotion and night time में नॉर्मल बॉडी लोशन या फिर ऑयल यूज़ कर सकते हो, ताकि आपके बॉडी का जो स्किन है वो भी हाइड्रेट रहे एंड इवन रहे। फेस के साथ साथ ओवरऑल बॉडी का केयर करना ही उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। एंड छोटा छोटा जो tips मैंने आप लोगों से शेयर किया, ये सारे चीज़ फॉलो करके अपने आप को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव, स्टाइलिश आप दिखा सकते हो एंड बहुत ज़्यादा खूबसूरत एंड प्रेजेंटेबल लग सकते हो। सो वीडियो कैसा लग रहा है आप लोगों को वो कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।